मेरे प्यारे दोस्तों, अभी कुछ दिन के बाद ही, शायद 20-25 दिन के बाद ही आपका सिविल सर्विस का एग्जामिनेशन, जिसका paper two CSAT civil service aptitude test, जिनका एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है। उनमें काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उनका थोड़ा रिवीजन कर लेते हैं। वो ऐसे क्वेश्चन होंगे जो आपके एग्जाम में आपको ज़्यादातर यूजफुल रहेंगे, ठीक है। तो कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं जिन पे आपको अच्छे से ध्यान रखना होगा, पहले वो बता देता हूँ, फिर हम क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। एक तो हो गया, अगर मैथ्स में देखें तो परसेंटेज हो गया, रेशियो एंड प्रोपोर्शन हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस हो गया। आफ्टर दैट इन तीनों को मिला के एक चैप्टर और पूछते हैं, डेटा इंटरप्रिटेशन, डीआई हो गया, इसके बाद डेटा सफिशिएंसी हो गया, उसके बाद नंबर सिस्टम हो गया, उसके बाद एलसीएम एंड एचसीएफ हो गया, उसके बाद देखें तो एरिया एंड वॉल्यूम हो गया, after that probability and permutation and combination हो गया, ठीक है। ये ऐसे चैप्टर हैं जिनके क्वेश्चन लगातार आपके एग्जाम में पूछते ही पूछते हैं, ठीक है। और एरिया और वॉल्यूम में ज़्यादातर एरिया का क्वेश्चन ही रहता है, वॉल्यूम का रेयर केस में पूछते हैं, कभी कभार ही पूछते हैं, ठीक है। अगर रीजनिंग के कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स देखें तो डायरेक्शन एंड डिस्टेंस हो गया, after that coding and decoding हो गया, देन नंबर सीरीज हो गया, अल्फ़ाबेट सीरीज हो गया, उसके बाद इन दोनों का तो एक एक होता ही होता है, देन सिटिंग अरेंजमेंट हो गया, उसके बाद ब्लड रिलेशन हो गया, ठीक है, देन क्लॉक एंड कैलेंडर हो गया। तो ये सारे ऐसे चैप्टर हैं जिनका क्वेश्चन आपको लगातार एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये सारे चैप्टर को आपको अच्छे से पढ़ना है, इनको स्किप नहीं करना है। और चैप्टर को करे तो कर सकते हैं, जैसे देखिए कि ये तीन chapter DI, data sufficiency and number system, ये तीन में से पिछले तीन चार साल से आप देखेंगे तो दस से पंद्रह क्वेश्चन रहते हैं, यस और नो, ऑलमोस्ट इतने तो रहते ही रहते हैं। अगर इतना भी आप कर लेंगे तो तीस क्वेश्चन तो आप आराम से बना लेंगे, समझ रहे हैं। तो ये चैप्टर ऐसे हैं, इन पे आपको अच्छे से ज्यादा से ज्यादा फोकस करना है, ठीक है। चलिए तो बढ़ते हैं कुछ क्वेश्चन की ओर जो आपको लगातार एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे कि ये हो गया आपका ट्रेन का है, नी two friends X and Y start running and they run together for fifty metre in the same direction, मतलब ये डायरेक्शन एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन है। देखते हैं, मेनली फोर डायरेक्शन है, जैसे कि अगर हमारा इंडिया का मैप कंसीडर करें तो ऊपर नॉर्थ है, नीचे साउथ है, इस तरफ सात ईस्टर्न स्टेट है और इधर गुजरात जो कि वेस्टर्न की ओर आया है, ठीक है। अब क्या बोला है, two friends X and Y start running and they run together for fifty metre in the same direction and reach a point. कोई एक पॉइंट पर पहुंच रहे हैं।
अब यहाँ पे कौन सी दिशा में जा रहे हैं उनका जिक्र नहीं किया है, तो हम हमेशा से सेंटर से शुरुआत करते हैं और कुछ भी इंडिकेशन नहीं किया है तो हम कहाँ चलेंगे, नॉर्थ की ओर। ठीक है, 50 मीटर चलें, कोई बात नहीं। आगे देखते हैं, X turn right and run 60 metre. अच्छा, जब भी आपको डायरेक्शन एंड डिस्टेंस में टर्न राइट बोले तो क्लॉकवाइज चलना है और टर्न लेफ्ट बोले तो एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, तो टर्न राइट बोला है, अब ऐसे जा रहे हैं, क्लॉकवाइज इधर होगा, इस तरफ जाना है, कितना चलना है, 60 मीटर। ये कौन जा रहा है, एक्स। ठीक है, while Y turn left and runs 40 metre. Left का मतलब एंटी क्लॉकवाइज, इस तरफ जाएँगे, 40 मीटर चल रहा है। कौन है ये, वाई। आगे देखते हैं, then X turn left and runs 50 metre. अब देखो एक्स ऐसे जा रहा है, ये क्लॉकवाइज हुआ, ये एंटी क्लॉकवाइज, लेफ्ट मतलब एंटी क्लॉकवाइज, तो ऊपर की ओर जाएगा, कितना जाना है, 50 मीटर, कोई बात नहीं। अब एक्स यहां पे पहुंच गया एंड स्टॉप्स, मतलब एक्स यहां पे रुक जाता है। चलो भाई यहां से एक्स निकल गया, एक्स फाइनली यहां पहुंचा। While Y turn right and runs 50 metre and then stop. अच्छा, अब वाई इधर जा रहा है, टर्न राइट का मतलब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाएगा तो ऊपर की ओर जाएगा, ये भी कितना चलता है, 50 मीटर, और स्टॉप हो रहा है, मतलब वाई यहां पहुंचा। आगे देखते हैं, how far are the two friends from each other now. अब दोनों एक दूसरे से कितने दूर है यही पूछा है। अब देखो ये 40 है, ये 60 है, ये भी 50 है, ये भी 50 है, तो इन दोनों को आप जोड़ सकते हैं, यस और नो। तो ये टोटल कितना होगा, कुल मिला करके 100 होगा, ये 40 प्लस ये 60, तो टोटल एक्स और वाई के बीच की दूरी कितनी होगी, 100। ये भी 50 है, ये भी 50 है, ये 100 है, ये भी 100 होगा, यस और नो। यही पूछा है, तो दोनों के बीच की दूरी कितनी होगी, 100 मीटर। क्लियर है? ये शायद 2022 में आया था आपके एग्जाम में क्वेश्चन, इस तरीके के क्वेश्चन आते रहते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलिए, ये कुछ क्वेश्चन दिया है, स्टेटमेंट एंड उसके बाद कंक्लूजन दिया है, मतलब सिलोइज्म का क्वेश्चन है। सिलोइज्म भी अच्छे से करना है, जो मैंने यहाँ पे नहीं बताया था, इसमें एक और चैप्टर ऐड कर दीजिएगा, सिलोइज्म। ठीक है, इनके भी क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं। चलिए देखते हैं क्या बोला है। टू स्टेटमेंट दिए हैं, all numbers are divisible by 2, मतलब इस सिलोइज्म में आपको नंबर सिस्टम मिक्स करके दिया है। तो डिविजिबिलिटी ऑफ 2 क्या होता है कि अगर लास्ट डिजिट 0, 2, 4, 6 और 8 इनमें से कुछ भी है तो पूरा का पूरा नंबर 2 से डिविजिबल होगा। और दूसरा स्टेटमेंट दिया है all numbers are divisible by 3। अब 3 का डिविजिबिलिटी रूल्स क्या है भाई, sum of digit, sum of digits is divisible by 3, तो पूरा का पूरा नंबर 3 से डिविजिबल होगा। यस और नो? चलिए अब पूछा क्या है कंक्लूजन में, all numbers are divisible by 4, और दूसरा बोला है all numbers are divisible by 6। अच्छा, 6 का डिविजिबिलिटी रूल्स क्या है? डिविजिबिलिटी रूल्स ऑफ 6 कि जो नंबर 2 से भी डिवाइड हो एंड 3 से भी डिवाइड हो, जो नंबर दोनों से डिवाइड हो रहा है वो पूरा का पूरा नंबर 6 से भी डिवाइड होगा। यही होता है 6 का डिविजिबिलिटी रूल्स। तो अब स्टेटमेंट 1 और 2 में क्या बोला है, 2 से भी डिविजिबल 3 से भी डिविजिबल, तो 6 से डिविजिबल होगा ही होगा, यस और नो, क्योंकि 2 और 3 दोनों से हो रहा है, मतलब पहला स्टेटमेंट सही होगा। अब दूसरा क्या बोला है, all numbers are divisible by 4। अच्छा, 4 का डिविजिबिलिटी रूल्स क्या है कि बाय लास्ट 2 डिजिट अगर डिविजिबल बाय 4 है तो पूरा का पूरा नंबर 4 से डिविजिबल होगा, अदरवाइज नहीं होगा। अब देखो जो 2 से डिविजिबल होगा वो 4 से हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। जैसे मान लीजिए 10 दिया है तो 10 जो 0 है 2 से हो सकता है, 4 से होगा नहीं होगा। अब मान लीजिए 12 दिया है तो 4 से होगा। तो सारे के सारे नंबर होने चाहिए तभी जाके हम वेरीफाई कर पाएंगे, यस और नो। तो जो भी नंबर होंगे वो 4 से डिविजिबल हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। तो आंसर क्या होगा, ओनली कंक्लूजन 1 फॉलो, दूसरा फॉलो करेगा नहीं। क्लियर है? देखिए ऑप्शन दिए हैं आपको, ओनली कंक्लूजन 1, कंक्लूजन 2, नीदर 1 नॉर 2 और बोथ 1 एंड 2। तो आंसर क्या होगा, ओनली कंक्लूजन सेकेंड फॉलो करेगा। ठीक है, चलिए अब ये क्वेश्चन कुछ दिया है आपको रेशियो एंड प्रोपोर्शन का। A is proportional to B, A और बी दोनों एक दूसरे को प्रोपोर्शनेट कर रहे हैं, ठीक है। If A is equal to A is equal to 23 when B is equal to 5, then what is the value of A when B is equal to 22.5। अच्छा, A कितना दिया है, A प्रोपोर्शनेट B बोला है, A का वैल्यू दिया है आपको 23, जब B का वैल्यू कितना है 5। अब B का वैल्यू कितना हो रहा है 22.5, तो A का वैल्यू कितना होगा यही पूछा है। तो देखते हैं, रेशियो हमेशा से बैलेंस ही करता है, तो यहाँ पे जितने से मल्टीप्लाई किया होगा उतनों को उनको यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे तो वैल्यू मिल जाएगा हमें। तो 5 का 22.5 है, मतलब कितने से, 5 4 20 और 5 5 25, तो 4.5 से मल्टीप्लाई किया है। 5 का आधा साढ़े चार होता है, सॉरी ढाई होता है, तो कितने से मल्टीप्लाई किया है आपको, 4.5 से किया है। तो इधर भी क्या करेंगे हम, मल्टीप्लाई बाय 4.5, क्योंकि इधर मल्टीप्लाई फोर बाय 4.5 किया है, तो 23 फोर जा 92 प्लस 23 का आधा कितना होता है 11.5, इन दोनों को जोड़ देंगे तो 103.5 होता है, तो 103.5 इसका आंसर होगा।
समझ रहे हैं? चलिए बस और कुछ नहीं पूछा है, इतना ही पूछा था, प्रोपोर्शनेट करना है एक दूसरे को। चलिए अब ये कुछ क्वेश्चन है, नवंबर दिया है, मतलब कैलेंडर का ही क्वेश्चन है। My father remembers that my birthday falls after November 19 but before November 24। अच्छा, बिटवीन का मतलब क्या होता है? 19 से बाद और 24 से पहले। तो इसमें 19 और 24 काउंट होगा क्या? नहीं होगा। क्यों? क्योंकि बिटवीन है, मतलब इन दोनों के बीच का काउंट करना है। यस और नो? तो फादर क्या कह रहे हैं कि आपकी बर्थ डेट कब है? 19 के बाद और 24 से पहले, मतलब 19 के बाद या तो 20 तारीख होगी, 21 होगी, 22 होगी, या तो 23 होगी। यस और नो? और my mother remembers that if it falls between 17 November and 21 November. माताजी ऐसा कह रहे हैं हमारी कि भाई हमारा बर्थडे है 17 तारीख के बाद, सॉरी बिटवीन 17 एंड 21, मतलब बिटवीन 17 एंड 21 मतलब या तो 18 होगा, या तो 19 होगा, या तो 20 होगा। तो पूछा क्या है? If it was a Tuesday on November 17, then what is the day of my birthday? अगर 17 तारीख को ट्यूसडे है, मंगलवार है, तो उनकी बर्थडे कौन से दिन को होगी? अब देखो, पहले तो माताजी और पिताजी में जो कॉमन डेट होगा वही हमारा बर्थडे होगा, बर्थ डेट होगा। तो इन दोनों में कॉमन क्या है? बी से, मतलब बर्थ डेट क्या है? भाई का बर्थ डेट है 20, यस और नो? अब बोला क्या है कि भाई 20 को बर्थडे है और 17 तारीख को अगर 20, 19, 18 और 17, 17 तारीख को क्या दिया है आपको? ट्यूसडे, तो ये ट्यूसडे, तो 18 को क्या होगा? वेनसडे, 19 को क्या होगा? थर्सडे, और 20 को क्या होगा? फ्राइडे। मतलब उनका जन्मदिन किस दिन होगा? फ्राइडे, और डेट बोले तो कौन सी होगी? 20 तारीख। ठीक है, चलिए आसान सा क्वेश्चन था, उतना कुछ हार्ड वाला नहीं था। चलिए वापस से कैलेंडर का ही क्वेश्चन है, देखते हैं। The seventh day of a month is 3 days earlier than Thursday. अगर किसी महीने का सातवां दिन गुरुवार से 3 दिन पहले होता है, अच्छा ये थर्सडे है, उनसे 3 दिन पहले, मतलब ये हो गया वेनसडे, ट्यूसडे, मंडे, 3 दिन पहले, तो आगे क्या होगा?
संडे होगा, यस और नो? आगे संडे ही होगा। अब संडे को कौन सी डेट है? सेवेंथ डे, मतलब संडे को 7 तारीख है, तो मंडे को 8 होगी, ट्यूसडे को 9 होगी, वेडनेसडे को 10 होगी और गुरुवार को कितनी होगी? 11 होगी कि नहीं? अब बोला क्या है, the eighteenth day of that month will be. अच्छा, एटीन्थ डे मतलब हर 7 दिन के बाद वापस वही डे, वही दिन आता है, तो 11 को थर्सडे है तो उसमें 7 दिन जोड़ दीजिए आप, तो 11 और 7 कितना होता है? 18। 18 को वापस से कौन सा दिन होगा? थर्सडे ही होगा, यस और नो? तो वापस से उनका क्या पूछा है, 18 तारीख को क्या कौन सा दिन होगा? थर्सडे। क्लियर है? चलिए हटा देते हैं। क्या बोला है, how many numbers between 400 and 700 are divisible by 5, 6 and 7। दो चीज दिया है, 400 से बड़ा और 700 से छोटा, मतलब 401 से लेके आपको 699 तक काउंट करना है। कितने नंबर है जो 5, 6 एंड 7 से डिविजिबल होगा। अच्छा, मैं एक काम करता हूं, ये तीनों से कौन सा नंबर डिविजिबल होगा? जो उनका एलसीएम होता है वही तीनों से डिविजिबल होता है, यस और नो? तो भाई 5, 6 एंड 7 इनका एलसीएम कितना होगा? एलसीएम ऑफ 5, 6 एंड 7। अब देखो ये दोनों तो प्राइम नंबर है, तो तीनों का जो मल्टीपल होगा, मल्टीप्लीकेशन होगा, वही उनका प्राइ-, अ, वही उनका एलसीएम होगा। तो 5 6 जा 30, 37 जा 210, यस और नो? तो 210 इनका एलसीएम आया, मतलब 210 के सारे के सारे मल्टीपल 210, 420, 630, 840, 1050, ये सारे के सारे नंबर्स ऐसे होंगे जो 5, 6 एंड 7 सबसे डिविजिबल होंगे। बट हमें कौन से काउंट करना है? 400 से 700 के बीच। तो 400 और 700 के बीच में कितने नंबर हैं? 420 और 630, तो ऐसे कितने नंबर होंगे? 2 नंबर। ठीक है, टोटल कितने नंबर हो गए? 2। अच्छा चलिए, ये तो छोटा पूछा, 400 से लेके 700। मान लीजिए 400 से लेके आपको ऐसा पूछ लेते अगर 400 से 700, तो नंबर काउंट कर लेते हैं। 400 है, डिवाइड बाय 210 करेंगे, 210 एकम 210, 190 रिमाइंडर बचा, चलो कोई बात नहीं। यहाँ पे कितना है? 700, सॉरी 7000, 7000 को 210 से डिवाइड करेंगे, 21 थ्री जा 630, 70, ऊपर से एक जीरो आएगा, 33, 630, रिमाइंडर बचा 70, कोई बात नहीं। तो 400 तक कितने नंबर है एक डिविजिबल बाय 210 एक, और 7000 तक कितने हैं? 33, तो टोटल कितने नंबर हो गए? 33 माइनस 1 कर देना है, तो टोटल कितने हो जाएंगे? 32 नंबर ऐसे होंगे जो 400 से लेके 7000 के बीच में है और 5, 6 एंड 7 से डिविजिबल है। क्लियर है? ऐसे फिर लिखने जाएंगे तो, तो बहुत बड़ा हो जाएगा, समझ रहे? तो ऐसे शॉर्ट तरीके से भी इनको निकाला जा सकता है। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं।
क्या बोला है? If 10 digit number 897359Y 7x2 is divisible by 72। चलिए, एक तो ये नंबर दिया है और कितने से डिवाइड है, डिविजिबल है 72। Then what is the value of 3x minus y for the possible greatest value of y? देखो अच्छे से याद रखना है, greatest value of y, y की ग्रेटेस्ट वैल्यू देखनी है। दो पूछ सकते हैं, या तो स्मॉलेस्ट वैल्यू पूछेंगे या तो ग्रेटेस्ट वैल्यू। ठीक है, हमें क्या लेना है, ग्रेटेस्ट वैल्यू। अच्छा, अब बोला है डिविजिबल बाय 72। 72 के लिए क्या रूल्स होगा, 8 एंड 9 दोनों से डिविजिबल होगा। If any number is divisible by 8 and 9 both, then whole number is divisible by 72। ठीक है, अब देखो नंबर क्या दिया है आपको, 897359Y 7x2। जब भी 72 का रूल्स आता है तब हमेशा से पहले 8 का ही रूल्स लगाना है। ठीक है, अब डिविजिबिलिटी रूल्स 8 का क्या है कि भाई लास्ट 3 डिजिट, अंतिम 3 अंक अगर 8 से डिविजिबल है तो पूरा का पूरा नंबर 8 से डिविजिबल होगा, यस और नो। तो लास्ट 3 डिजिट क्या है, सेवन एक्स टू। अच्छा चलिए भाई सेवन एक्स टू, इनको किससे डिवाइड करना है, 8 से। तो पहले मैं x की जगह 1 पुट करता हूं, सात सौ बारह बटे आठ, एट एट जा सिक्सटी फोर, कितना बचेगा, छह और एक सात सेवेंटी टू, एट नाइन जा सेवेंटी टू। चलो भाई x का वैल्यू कितना मैंने पहले तो पुट किया, x is equal to 1 मिला। अब 1 2 3 4 5 6 7 8 9 अप टू 0 तक चेक करना पड़ेगा। अब स-, मैं 2 पुट करूंगा तो 72 होगा, तो कितना बचेगा, 9, 99 तो डिवाइड होगा, सॉरी 92 डिवाइड होगा, नहीं होगा। फिर 7 3 2 डिवाइड बाय 8, 8 से चलो 7 3 2 भी नहीं होगा, 7 4 2 8 9 जा, चलो ये भी नहीं होगा, 7 5 2 डिवाइड बाय 8, 8 से कितनी बार जाएगा, 8 9 जा 72, कितना बचा 3 2 8 4 जा 32। चलो तो x का वैल्यू दूसरा कितना मिला मुझे, 5। ठीक है, तीसरा अगर 6 पुट करेंगे तो 8 9 जा 72, 42 जाएगा नहीं, फिर 52 भी नहीं जाएगा, 62 भी नहीं जाएगा, 72 जाएगा, यस। तो x की वैल्यू मैं 7 8 2 पुट करता हूँ 8 से, सॉरी 7 9 2 पुट करता हूँ 8 से, 8 से कितनी बार जाएगा, 8 9 जा 72, 8 9 जा 72। तो x का वैल्यू कितना मिला, 9।
अब देखो x की वैल्यू तीन मिली मुझे, ठीक है। अगर ये कंडीशन नहीं होती ग्रेटेस्ट वैल्यू ऑफ y, तो आप सीधा x is equal to one put करके भी चेक कर सकते थे, बट यहाँ पे क्या बोला है, ग्रेटेस्ट वैल्यू ऑफ y, तो अब x is equal to one put कीजिए, फाइव पुट कीजिए और नाइन पुट कीजिए, उनमें x का वैल्यू जिसमें सबसे बड़ा आता है आपको वो कंसीडर करना है। काफी लेंथी क्वेश्चन है बट अच्छे से करना है, ये क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है। अब नो का डिविजिबिलिटी रूल्स यूज करते हैं। क्या है कि sum of digits is divisible by nine, तो पूरा नंबर जो होगा वो नौ से डिविजिबल होगा, यस और नो। तो देखते हैं, आठ प्लस नौ प्लस सात प्लस तीन प्लस पांच प्लस नौ plus y plus seven plus x plus two, आठ नौ सत्रह, सत्रह दस सत्ताईस, पांच बत्तीस, नौ एक फोर्टी वन, फोर्टी वन और सेवन फिफ्टी। चलिए fifty plus x plus y ये मिला मुझे। ये पूरा का पूरा नौ से डिविजिबल होना चाहिए। अब देखो यहाँ पे पचास तो मिले, पचास से बड़ा नौ का डिविजिबल कौन होता है, फिफ्टी फोर, नाइन सिक्स फिफ्टी फोर होता है। तो एक बार चेक करते हैं, x का वैल्यू मैंने वन पुट किया, तो x is equal to one put करता हूं तो fifty plus one fifty one plus y divide by nine, तो फिफ्टी फोर डिवाइड बाई नाइन होता है, यस और नो। तो y का वैल्यू मुझे कितना पुट करना पड़ेगा, तीन, ये पहला मिल गया। अच्छा, अब पचास प्लस x की जगह मैं पांच पुट करता हूं प्लस y, तो पचपन plus y divide by nine. अब देखो फिफ्टी फोर तो चला गया, अब फिफ्टी फोर के बाद नाइन का डिविजिबल कौन होगा, सिक्सटी थ्री, तो सिक्सटी थ्री करने के लिए कितने कम हो गए, अब सिक्सटी थ्री डिवाइड बाई नाइन ही होगा ना, तो y की वैल्यू मुझे कितनी पुट करनी पड़ेगी, y is equal to eight, ये सर नो। आगे देखते हैं, पचास प्लस x की वैल्यू मैं नौ पुट करता हूं प्लस y, तो पचास प्लस नौ fifty nine plus y divide by nine, तो फिफ्टी नाइन प्लस y मतलब y का वैल्यू वापस से सिक्सटी थ्री डिवाइड बाई नाइन होगा, तो y का वैल्यू कितना पुट करेंगे हम, y is equal to five, sorry four. अब देखो y का वैल्यू मैंने x जब वन लिया तो y तीन मिला, x जब पांच लिया तो y आठ मिला, और x जब नौ लिया तो y कितना मिला मुझे, चार। तो ग्रेटेस्ट इसमें y का वैल्यू कौन सा है, आठ, तो मैं y की वैल्यू कितनी पुट करूंगा, आठ, और x की वैल्यू कितनी पुट करूंगा, पांच। ठीक है, तो पूछा क्या है, थ्री एक्स माइनस वाई, यही पूछा है। तो थ्री इंटू एक्स का वैल्यू कितना है, पांच, माइनस वाई का वैल्यू कितना है, आठ, तो तीन पंजे पंद्रह माइनस आठ, तो कितना होगा, सात। ये आपका आंसर होगा। ठीक है, इसमें दिक्कत कहाँ है, जब आपको ऑप्शन में दे दिया जाए नन ऑफ दीज, तब फंस जाते हैं, ये वाला या तो ये वाला वैल्यू ले लिया होगा तो, समझ रहे हैं। तो अच्छे से करना है, तीन वैल्यू x की पॉसिबल होगी, तीन वैल्यू y की पॉसिबल होगी, और ये अच्छे से डिविजिबिलिटी रूल्स कर लेना, जिस किस किस का, आठ का, नौ का, ग्यारह का, और उसके बाद एक और पूछते हैं तीन, सॉरी पांच, सॉरी सात, ग्यारह और तेरह, ठीक है, ये तीनों का मिक्स। अगर ये सब पूछ ले कि भाई सात, ग्यारह और तेरह, ये इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होता है वन जीरो जीरो वन। तो ये ऐसा नंबर है जो सात से भी डिविजिबल होता है, ग्यारह से भी होता है और तेरह से भी होता है, समझ रहे हैं? और इनका एक और रूल्स है कि ये रिपीट होता है X Y Z X Y Z के फॉर्म में ही। अगर छह डिजिट का नंबर है तो ऐसे ही रिपीट होता है। जैसे कि मान लीजिए three five eight three five eight. अब आपको एग्जाम में ऐसा पूछ सकते हैं कि थ्री फाइव एक्स वाई फाइव या तो जेड और एट ऐसा बोल देंगे, तो ये क्या हो जाएगा थ्री फाइव और ये तीसरा कौन है एट, थ्री फाइव और एट, तो एक्स का वैल्यू आठ, वाई का तीन, जेड का पांच, पुट कर दीजिए हो जाएगा, समझ रहे हैं? एक अच्छे से याद रखिएगा, दूसरा नंबर भी है ये। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Find the probability of five Tuesday in month of April leap year. अब देखो अप्रैल मंथ में लीप ईयर हो या ना हो उनसे कोई फर्क नहीं पड़ता है। लीप ईयर किसको इफेक्ट करता है आपकी फरवरी मंथ को, यस और नो। अट्ठाईस दिन और उनतीस दिन वहीं पे फर्क पड़ता है। अब आपको तो जाहिर सी बात है पता है अप्रैल मंथ में कितने दिन आते हैं, तीस। आपको पूछा क्या है, फाइव ट्यूसडे डे पूछा है, तो डे कितने हैं सात, तो सात से डिवाइड कर दीजिए, यस और नो। तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, कितना रिमाइंडर बचा दो। चलिए ये तो आपने कर दिया कि भाई जिसमें चार हफ्ते होते हैं और दो दिन एक्स्ट्रा होते हैं, बट प्रोबेबिलिटी क्या होता है, प्रोबेबिलिटी सर रेशियो ऑफ, नीचे क्या लिखते हैं हम टोटल रिजल्ट्स, और ऊपर क्या लिखते हैं पॉसिबल रिजल्ट्स, यस और नो। अब देखो टोटल दिन पूछा है तो दिन टोटल कितने हैं सात। अब चार बार तो सातों के सात दिन आएंगे ही आएंगे, यस और नो। फर्क कहां पड़ेगा, ये जो दो रिमाइंडर बची ना उनमें कहीं पे भी ट्यूसडे आ सकता है। अब वो किस तारीख को किस दिन पे वो मंथ शुरू हो रहा है उस पर डिपेंड है, यस और नो। तो जो रिमाइंडर बचती है ना उनको ऊपर पुट कर दीजिए, तो ये हो गया आपके पॉसिबल रिजल्ट। तो क्या हो गया प्रोबेबिलिटी टू अपॉन सेवन। और एक चीज अच्छे से याद रखना है, आपको पूछे कि फिफ्टी थ्री टाइम्स, बार बार पूछते हैं ये यूपीएससी दो तीन साल के बाद एक आध बार स्टेट पीसीएस यूपीएससी पूछते ही है। फिफ्टी थ्री टाइम्स एनी डे, कोई भी डे पूछे, अगर लीप ईयर है तो इसमें कितने दिन होते हैं थ्री सिक्सटी सिक्स डेज, और अगर नॉन लीप ईयर है तो इसमें कितने होते हैं थ्री सिक्सटी फाइव डेज। तो थ्री सिक्सटी फाइव डेज को आप सात से डिवाइड करते हैं तो फिफ्टी टू वीक्स और वन डे मिलता है आपको, तो एक रिमाइंडर बचता है, तो इनका प्रोबेबिलिटी हो जाता है वन बाई सेवन, और लीप ईयर है तो दो रिमाइंडर बचता है तो इनका प्रोबेबिलिटी हो जाता है टू बाई सेवन।
यस और नो? तो याद रखना है, कोई भी दिन पूछे, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे थर्सडे, तो लीप ईयर होता है तो 53 टाइम्स टू बाई सेवन प्रोबेबिलिटी होता है, नॉन लीप ईयर होता है तो वन बाई सेवन। और जब भी मंथ देते हैं और 5 टाइम्स डेज पूछते हैं तो मंथ का जितना दिन होता है उनको 7 से डिवाइड कर दीजिए, ठीक है। चलिए चलिए, ये क्वेश्चन कुछ है आपका सीरीज का, है ना। अब देखो, इनके लिए आपको अच्छे से मालूम होना चाहिए A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y और जेड। ऐसे ही शुरू होता है, ये 1 2 3 4 5 6 ऐसे चलता जाता है। ये 13, ये 14, 15, ऐसे आगे बढ़ते बढ़ते ये 25 और ये 26। असेंडिंग ऑर्डर में ऐसे ही होता है और डिसेंडिंग ऑर्डर में उल्टा हो जाएगा, यहाँ 1 से शुरू होगा और यहाँ तक 26 तक जाएगा। क्लियर है? अब देखो, बी है आपका दूसरे स्थान पे, यस और नो। एक एक लेटर देखो, एच है आपका 8वें स्थान पे, 6 7 8, तो मतलब कितना जोड़ दिया, 6। एच के बाद एन है आपका 13 और ये 14 स्थान पे, वापस कितना जोड़ दिया, 8 और 6 14, यस और नो। तो वापस एन में 6 प्लस करेंगे तो 14 में 6 प्लस करेंगे तो 20, तो 20 पे कौन आता है आपका 19 और ये 20, टी। तो पहला ऑप्शन क्या होगा, टी। अब टी के बाद वापस प्लस 6 करेंगे तो 26 पे जेड आता है, यस, मतलब मेरा लॉजिक सही है, ठीक है। तो ये दोनों ऑप्शन तो चले गए। अब टी एफ होगा, टी आई होगा, एक बार और चेक कर लेते हैं। इधर ये उल्टा लिखा है, ये 26 से 20 माइनस 6, 20 से 14 माइनस 6, 14 से माइनस 6 करेंगे तो कितना होगा, एच, 8 पे ही आएगा। तो यहाँ पे टी एच लिखना होगा, टी आई लिख दिया है, प्रिंटिंग मिस्टेक है, ठीक है। और वापस से इनको माइनस छह करेंगे तो क्या हो जाएगा, बी, ठीक है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, टी एच। क्लियर है एवरीवन? चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये कुछ ब्लड रिलेशन के लिए क्वेश्चन दिया है, क्या बोला है, direction for the question, read the information, और जो क्वेश्चन है उनका आंसर देना है। E प्लस एफ, यहाँ पे ई लिखा है, E plus F means E is the brother of F, E star F means E is the father of F, उसके बाद E minus F means E is the sister of F, और E divide F means E is the mother of F, ठीक है, ऐसा बोला है। और पूछा क्या है, P plus Q minus R star S, then P is S, P S का क्या है, ठीक है, यही पूछा है। चलिए, पहले इन दोनों के बीच में प्लस वाला रिश्ता है तो यहाँ पे प्लस वाला उठाइए। मींस क्या है, पहला जो है इज ब्रदर ऑफ दूसरा, यस और नो। तो मतलब क्या होगा, P is the brother of Q होगा। P भाई है किसका, Q का। जो प्लस करेंगे तो वो मेल जेंडर होगा, जहां पे माइनस करेंगे वो फीमेल जेंडर होगा, ठीक है। तो P is the brother of Q, but Q का जेंडर अभी तक मुझे मालूम नहीं है। इन दोनों के बीच है माइनस, माइनस का मतलब क्या है, E is the sister of F, मतलब क्या होगा, Q is the sister of R। Q बहन है किसकी, R की। अब R का जेंडर नहीं मालूम, समझ रहे। फिर वापस स्टार, स्टार का मतलब क्या दिया है, E is the father of F, मतलब R is the father of कौन है बाद में, S, S के फादर है। अब S और सॉरी S का जेंडर नहीं मालूम, प्लस भी हो सकता है माइनस भी हो सकता है, यस और नो। अब पूछा क्या है, P is S, S के लिए P क्या है। अब देखो आपके पिताजी, इनकी बहन और उनका भाई, तो ये आपके लिए क्या हो गए, पैटर्नल अंकल। हिंदी वाले क्या कहेंगे इनको, चाचा जी। यस और no, get my point, ठीक है। अगर ऐसा पूछते कि S is peace, S P का क्या है, तो या तो नेफ्यू भी हो सकता है, नीस भी हो सकता है, इसमें भतीजा भी हो सकता है और भतीजी भी हो सकती है, ठीक है। चलिए हटा देते हैं, ऐसा भी पूछते हैं आपको। चलिए तो आंसर क्या होगा आपका, मैटरनल अंकल आ रहा था, मतलब नन ऑफ दिस। चलिए बढ़ते हैं आगे। चलिए वापस से आपको दिया है ये क्वेश्चन कुछ कोडिंग डिकोडिंग का ये। चलिए group in a certain code, group is written as I T Q W R and health is written is J G C N V J, ठीक है। और पूछा किसके लिए है, फ्रैक्शन के लिए। मतलब ये दोनों वर्ड जो है ग्रुप और हेल्थ में जो किया है आपको वही की वही चीज किसके लिए करनी है, फ्रैक्शन के लिए। चलिए देखते हैं। जी के लिए आई लिखा है, जी के बाद एच छोड़ के पहला छोड़ के दूसरा लिखा है, अल्फाबेट बोलते जाइए, एक छोड़ के दूसरा मतलब एक छोड़ के दूसरा, आर के बाद एस छोड़ के टी, यस, ओ के बाद पी छोड़ के क्यू, यस, यू के बाद वी छोड़ के डब्ल्यू, पी के बाद क्यू छोड़ के आर। जैसे अभी अल्फाबेट लिखा था एक छोड़ के दूसरा ही लिखा है, मतलब जो भी लेटर दिया है उनके बाद आगे की ओर देखेंगे तो असेंडिंग ऑर्डर में एक छोड़ के दूसरा ही लिखा है।
यहाँ पे देखते हैं हेल्थ के लिए क्या दिया है, J G C N V J, H के बाद आई छोड़ के जे, मतलब पहला छोड़ के दूसरा, ई के बाद एफ छोड़ के जी, ए के बाद बी छोड़ के सी, मतलब इसमें भी क्या किया है, फिर चेक करने की जरूरत नहीं है, वही लॉजिक होता है, ठीक है। तो इसमें भी क्या करेंगे हम, पूरे फ्रैक्शन में एक छोड़ के दूसरा ही लिखेंगे। एफ के बाद जी छोड़ के एच, आर के बाद एस छोड़ के टी, ए के बाद बी छोड़ के सी, सी के बाद डी छोड़ के ई, टी के बाद यू छोड़ के वी, आई के बाद जे छोड़ के के, ओ के बाद पी छोड़ के क्यू, एन के बाद ओ छोड़ के पी। तो आंसर क्या हो जाएगा, H T C E V K Q P, ठीक है। तो ऐसा कुछ आपके एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछा था, शायद उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स ऐसा कुछ था, ठीक है, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स के रिगार्डिंग पूछा था। चलिए देखते हैं क्या कहा है इसमें। A train runs 120 kilometre in west direction. West में कितना चल रही है, 120, मतलब डायरेक्शन एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन है। वापस एक बार देख लेते हैं क्या कहना चाहते हैं। ये ईस्ट, ये साउथ, ये वेस्ट और ये नॉर्थ। 120 किलोमीटर कहाँ जा रही है, वेस्ट में। चलिए भाई, यहां से 120 किलोमीटर जा रही है ये वेस्ट में, ठीक है। फिर देन 30 किलोमीटर इन साउथ, यहां से 30 किलोमीटर कहां जा रही है, साउथ में। चलो कोई बात नहीं। Then 80 kilometre in east direction before reaching the station. अब स्टेशन पर पहुंचने से पहले 80 किलोमीटर कहां जा रही है, ईस्ट में। ईस्ट तो यही है 80। अब देखो 120 होता तो मैं ये लाइन टच करता, बट 120 है नहीं है, मतलब इनसे काफी दूर रहेगा, ये 80 ही जाएगा। यस और नो। चलिए तो अभी ये जो बचा हुआ होगा ये वाला, ये कितना होगा, और 40 होगा, तभी जाके टोटल 120 होगा, तभी जाके लाइन पे पहुंच पाएंगे, ठीक है। आगे देखते हैं, in which direction is the station from the train starting point. ये ट्रेन का स्टार्टिंग पॉइंट था, ये कौन सी दिशा में है ये स्टेशन, साउथ और वेस्ट के बीच में, तो साउथ वेस्ट में होगा, है कहीं पे, ये रहा, ठीक है। अच्छा चलिए, ये तो सिर्फ डायरेक्शन पूछा था, मान लीजिए आपको डिस्टेंस पूछते तो, तो आपको इतना तो पता है ये कितना है 40, ये कितना है 30, ये 30 है तो ये भी 30 ही होगा ना, यस और नो। तो 3 4 और 5 का पेयर है तो ये वाला कितना हो जाएगा 50। राइट एंगल थियरम भी पढ़े होंगे आप, या तो जब क्लास पढ़ते हैं उसमें कराया है आपको अच्छे से, यस और नो। तो अगर एक साइड 3 है दूसरी 4 है तो ये कितनी हो जाएगी 5, तो ये 30 है ये 40 है तो ये कितना होगा 50 किलोमीटर, और ये साउथ वेस्ट डायरेक्शन में है, ठीक है। चलिए ऐसे कुछ पाइथागोरस पेयर भी आपको करवाए थे क्लास में, जिनको आपको अच्छे से याद रखना है, ठीक है। चलिए तो ये कुछ क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में रिपीटेडली आते रहते हैं, ठीक है। तो आपको इनको अच्छे से करना है।
बाकी का क्वेश्चन हम आगे की ओर देखेंगे। अब देखो ये जो चैप्टर है इनमें से आपको ये जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स मैंने करवाए हैं उन पे आपको अच्छे से क्वेश्चन करने हैं। और अगर प्रैक्टिस करनी है तो मैथ्स मोनार्क पे मैं मैथ्स मोनार्क करके Telegram चैनल है जिसमें मैं क्वेश्चन रखता रहता हूँ, ठीक है, जो आपकी CSAT में प्रैक्टिस के लिए यूजफुल रहेंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे UniExams IAS के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन, बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आपको आने वाले सारे सब्जेक्ट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहे। ओके, थैंक यू।